हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आप लोगों को पता है कि अभी हाल ही में JKSSB ने एग्जाम कंडक्ट करवाए हैं हेल्थ एंड मेडिकल डिपार्टमेंट का। इसके रिव्यूज़ हम लोगों ने आपको कॉन्स्टेंटली साथ साथ में देते गए। कल ही इनकी अभी आंसर की जो है वो आउट हुई थी। रिव्यूज़ के दौरान और बच्चों का एक ही चीज़ कहनी थी कि कंप्यूटर का जो लेवल है वो काफ़ी डिफ़िकल्ट आया है, पेपर काफ़ी टफ आया है कंप्यूटर सेक्शन का ख़ास तौर पे। तो आज यहाँ पे जिन्हें आप यहाँ पे देख रहे हैं इनके बारे में मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। Anjum Sir आपके साथ डिस्कस करेंगे सारे के सारे क्वेश्चंस जो आपके कंप्यूटर के पेपर में आए थे, और साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि क्या वो चीज़ हम लोगों ने कवर करवाई है या नहीं। अगर हम लोगों ने वो चीज़ कवर नहीं करवाई तो हम लोग वो चीज़ कवर करवाएंगे, बट पेपर हम लोगों ने भी देखे हैं। आप मान के चले 95% चीज़ें यहाँ पे डिस्कस हुई हैं, जो 5% चीज़ें नहीं हुई हैं अभी हमारे पास डेढ़ से दो महीने का टाइम है, हम लोग वो चीज़ें भी यहाँ पे कवर करवा देंगे। और पूरा एक एक क्वेश्चन यहाँ पे Anjum Sir अभी आपके साथ डिस्कस करेंगे। Anjum Sir ने खुद ये सेक्शन करवाई है तो इसीलिए Anjum Sir करवाएंगे। इसी तरीके से हम आपके लिए साइंस सेक्शन का अलग से सेट लेके आएंगे, इंग्लिश का अलग से होगा और जीके का अलग से होगा, और एक सेक्शन होगी जिसमें मेंटल एबिलिटी का पेपर डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ, ताकि आप लोगों को अगर मैं एक एक पीडीएफ यहाँ पे डिस्कस करूंगा, आप लोगों ने देखा था जंबल थे सारी चीज़ें तो आपको क्लियर नहीं होगी। इस तरीके से पेपर डिस्कस करने से आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोगों ने जो जिन लोगों ने एग्जाम नहीं दिया, जिनका एग्जाम अभी इन फ्यूचर होगा, तो किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, क्या लेवल किस तरीके से बढ़ाया गया है, हम लोगों ने किस तरीके से प्रिपेयर किया है, तो ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। और इसी के साथ आप लोगों को ये बता दूं, अब आप लोगों का टाइम आ चुका है, आप लोगों को सेक्शनल टेस्ट भी अटेम्प्ट करने शुरू कर देने हैं हर एक एग्जाम के जिसके लिए भी आप प्रिपेयर कर रहे हैं। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों ने अगर टेस्ट लेने हैं तो अभी सही टाइम है, क्योंकि ये तीन दिन तक आपकी जो सेल है ये चलती रहेगी तीस अगस्त तक। ऑलीबोर्ड की ऐप पे आप लोग वहाँ पे कोड यूज़ कर लीजिएगा फेस्ट, आप लोगों को डिस्काउंट मिल जाएगा और आपको थर्टी परसेंट ऑफ हो जाएगा सारे JKSSB और जेकेपीएससी के कोर्सेज पे। फिर वो अकाउंट असिस्टेंट हो, जूनियर असिस्टेंट हो, जेएससी, पटवारी, असिस्टेंट रजिस्ट्रार, हर एक एग्जाम पे होगा। फिर आप वीडियो लेक्चर्स लेना चाहते हैं, समरी नोट्स या फिर टेस्ट सीरीज, वो आपको थर्टी परसेंट डिस्काउंट पे मिल जाएगा। ये तीन दिन के लिए ही सिर्फ अवेलेबल होगा, आप लोग कोड यूज़ कर लीजिएगा फेस्ट। तो चलिए अब आपके साथ पेपर डिस्कस करेंगे Anjum Sir खुद। तो एक बारी कमेंट बॉक्स में लिख के बताना वो लोग जिन्होंने पेपर नहीं दिया था कि आपको कितने क्वेश्चंस के आंसर आते हैं। तो bye bye, take care, all the best. मिलते हैं आप लोगों से अभी नए लेक्चर के साथ।
Hello and welcome to TRIPLE S classes, hope you all are doing great. आज का जो हमारा सेशन है ये एक स्पेशल सेशन होगा। आज के सेशन में हम देखेंगे कि JKSSB के द्वारा जो एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था, हेल्थ एजुकेटर का एग्ज़ाम, सीबीटी एग्ज़ाम था ये, और उसमें जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, बहुत सारे स्टूडेंट्स की क्वेरीज आ रही हैं मुझे कि सर एग्ज़ाम जो था वहाँ पे बहुत टफ पेपर आया था कंप्यूटर्स का। देखिए, हेल्थ एजुकेटर का तो पहले उस हिसाब के, उस हिसाब से हमने सिलेबस नहीं पढ़ाया। आपका एफए का जो सिलेबस है वो 10 मार्क्स का सिलेबस है, उसमें हमने लेवल बहुत अच्छी रखी है। और उसके बाद जो हेल्थ एजुकेटर का एग्जाम हो गया है उसमें 20 मार्क्स का सिलेबस है, इसलिए लेवल थोड़ी सी डीप जानी है। लेकिन आज के सेशन में और नेक्स्ट जो हमारा सेशन आ रहा है इसमें हम देखेंगे कि कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे, किस तरह से अब एस एस बी क्वेश्चन पूछने लगा है, ये सारा हम देखेंगे। एस एस बी का एक ट्रेंड को हम क्रैक करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और आप देखेंगे किस लेवल तक मैंने आपको पढ़ाया है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जा, जा रहे हैं, ठीक है। और हाँ, एक चीज़ आप जहन में रखें कि इसमें जो सिलेबस है ये 20 मार्क्स का सिलेबस है, लेकिन आपका जो सिलेबस है वो 10 मार्क्स का सिलेबस है, इसलिए आपकी लेवल जो है इतनी डीप लेवल नहीं जानी है। फिर भी आपने क्या पढ़ा है वो आज हम देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था हेल्थ एजुकेटर के एग्जाम में, ठीक है। तो first question is on your screen. Question number one है, which of the following is an impact printer. हमने कुछ दिनों पहले इनपुट आउटपुट डिवाइसेस पे एमसीक्यू सेशन किया है, जहां पे मैंने आपको ट्रिक्स भी बताई किस तरह से आप ट्रिक याद रखेंगे कि कौन है हमारे पास इम्पैक्ट प्रिंटर्स और कौन कौन से हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स, ठीक है। इम्पैक्ट प्रिंटर्स वो प्रिंटर्स होते हैं जहां पे टच होता है, फिजिकल टच होता है between paper and the read write head, ठीक है। लेकिन आपसे यहाँ पूछा जा रहा है कि कौन सा हमारे पास यहाँ पे प्रिंटर्स दिए गए हैं। Option A is inkjet printers, option B is thermal printer, option C is line printers, option D is laser printers. आपने बताना है इनमें से इम्पैक्ट प्रिंटर कौन है, ठीक है। तो अपना ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लीजिए जल्द से जल्द, ज़्यादा टाइम नहीं है हमारे पास। देखिए पहला जो हमारे पास इंकजेट है ये हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है। थर्मल प्रिंटर्स भी हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स है। इसी के साथ साथ लेज़र प्रिंटर भी हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है। याद कर लीजिए वो ट्रिक जो मैंने आपको बताई थी। और हमारे पास जो इम्पैक्ट प्रिंटर है वो है option C line printers. Line printers are impact printers. तो पहला क्वेश्चन ये आपने पढ़ा है, ये आपने किया है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे जाते हैं हम। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, क्वेश्चन कभी कभी इस तरह से पूछा जाए आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की जा रही है। Dash dash are the text files with space with small pieces of data like a username, password, etc. that are used to identify your computer as use uh, uh, as you use a computer network. जब आप कंप्यूटर नेटवर्क यूज कर रहे हैं, ठीक है, जो ही आप कंप्यूटर नेटवर्क के साथ जोड़ जुड़ जाते हैं, यह है कंप्यूटर नेटवर्क, इसके साथ आपका कंप्यूटर जुड़ गया, तो आपका यूज़र नेम, आपका पासवर्ड वहाँ पे स्टोर रहता है, वो डेटा स्टोर रहता है आपके ब्राउज़र में, ठीक है, आपके ब्राउज़र में स्टोर रहता है, वो आपका आपको एक आइडेंटिटी देता है, आपकी कंप्यूटर को एक आइडेंटिटी देता है। उससे हम क्या कहते हैं? Option A is cookies, option B is servlet, option C is session, option D is request. अगर आपने इस क्वेश्चन को देखा भी नहीं हो, अगर आपने ये पढ़ा भी नहीं हो, तब भी आपको ये चीज़ें समझ आनी चाहिए। ये एक नॉर्मल टर्म है, कॉमन सेंस में हम, कॉमन लैंग्वेज में भी हम ये इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, नॉर्मल लैंग्वेज में, नॉर्मल लाइफ में भी इस इन चीज़ों का अक्सर जिक्र होता है। देखिए रिक्वेस्ट तो नहीं कह, कह सकते हम, क्योंकि जब हम सर्वर से रिक्वेस्ट करते हैं तो सर्वर की तरफ से वहाँ से हमें वहाँ क्या मिलता है, रिस्पॉन्स मिलता है, ठीक है। तो रिक्वेस्ट को फुलफिल किया जाता है। तो रिक्वेस्ट ये हमारे पास नहीं है क्योंकि ये डेटा की बात कर रहा है। यहाँ पे इस मैंने आपको बोला था ना, जब भी आपके पास क्वेश्चन आए उस क्वेश्चन को ब्रेक करने की कोशिश करें। यहाँ पे मैंने इसको ये कीवर्ड पकड़ लिया, स्मॉल पीसेस ऑफ डेटा। अच्छा, सेशन क्या होता है, जब आप फॉर्म भरते हैं, चाहे JKSSB का हो या कोई और एग्जाम के लिए आप फॉर्म भरते हैं, अगर आपको थोड़ा टाइम लगता है, जहाँ पे आप एक्टिव नहीं रहते हैं पेज पे, तो थोड़ी देर के बाद जब आप क्लिक करते हैं वहाँ पे आपको कहा जाता है कि सेशन एक्सपायर्ड, ठीक है। हमारे पास जो OSI लेयर्स है उसमें हमारे पास एक सेशन लेयर भी है। सेशन लेयर क्या करता है, या अगर कोई हमारे जो हमारे कंप्यूटर है, हमारे जो यूज़र नेम पासवर्ड्स हैं, उनके साथ छेड़छाड़ करने के बाद हमारे अकाउंट के साथ कोई छेड़छाड़ करना चाहता है तो उसको थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। अगर ये सर्वर क्या समझता है कि अगर थोड़ी देर के लिए आप एक्टिव नहीं रहें तो वो समझता है कि आपको आपका सेशन जो है उसको एक्सपायर करना चाहिए, वरना उसका मिसयूज़ हो जाएगा, ठीक है। जो आपका अपने अकाउंट लॉगिन किया है उसका मिसयूज़ हो जाएगा अगर आपने उसको लॉग आउट नहीं किया या अगर आप उस पेज पे एक्टिव नहीं रहे थोड़ी देर के लिए, तो उसके लिए हमारे पास सेशन रहता है। यानी कि अगर पाँच तीन मिनट का सेशन है, तीन मिनट तक आपको एक्टिव रहना पड़ेगा। अगर तीन मिनट तक आप इनएक्टिव रहे तो ऑटोमेटिकली आपको कहा जाता है सेशन एक्सपायर, ताकि आपका अकाउंट जहाँ पर आपने लॉगिन किया है वहाँ मिसयूज़ ना हो। तो सेशन भी नहीं है क्योंकि इसमें डेटा की कोई बात ही नहीं है। इसी तरह सर्वलेट्स हम यूज़ करते हैं प्रोग्रामिंग में, जब हम जो है कोई एप्लीकेशन डेवलप करते हैं वहाँ पे हम सर्वलेट्स बनाते हैं ताकि सर्वर के साथ कनेक्ट किया जाए। लेकिन हमारे पास अगर पीस ऑफ डेटा होता है, अक्सर आपने सुना है कि जब भी आपके कंप्यूटर, आप कंप्यूटर पे कोई चीज़ जो है सर्च करते हैं, बार बार अगर सर्च करते हैं तो वहाँ पे स्टोर होती होता है एक डेटा। आपसे कहा जाता है आपको कुकीज़ डिलीट करनी पड़ेगी। जब वो कुकीज़ डिलीट करते हैं तो उससे क्या होता है, जो आपका यूज़र नेम पासवर्ड वगैरह वहाँ पे स्टोर रहता है वो डिलीट हो जाता है। उसके बाद आप फ्रेश जो है उसको हिट करते हैं वेबसाइट को, फॉर एग्जांपल आप रिजल्ट वगैरह देखते हैं तो बार बार आप एक ही चीज़ सर्च करते हैं तो वहाँ पे वही आपको आ जाता है, ठीक है। इसलिए आपको कुकीज़ डिलीट करना पड़ता है ताकि एक फ्रेश स्टार्ट आप करें। जब आप फ्रेश स्टार्ट में आप हिट करते हैं लिंक को तो वहाँ पे वो ओपन हो जाता है आपका रिजल्ट वगैरह, ठीक है। इसलिए उस स्मॉल पीस ऑफ डेटा को कुकीज़ कहते हैं। ये आपको ऑलरेडी पता है, इसमें मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल सिंपल सी टर्म है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर थर्ड बहुत बार आपने सुना होगा, अक्सर हम इस चीज़ का जिक्र करते हैं, the full form of post. हमारे पास एक टर्म है पोस्ट, ठीक है, एक एब्रीवेशन है पोस्ट। तो इस पोस्ट का फुल फॉर्म आपने बताना है। जो ही हम कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं तो ये एक सब रूटीन होती है जो एग्जीक्यूट होती है, ये एक प्रोग्राम होता है जो एग्जीक्यूट होता है। अच्छा, क्या है इसका full form? Program on self terminal, option B point of service test, option C power on self terminal, option D power on self test. आपने इसकी फुल फॉर्म बतानी है। देखें, जो ही आप कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं, ये आपका कंप्यूटर सिस्टम है, कंप्यूटर सिस्टम आप जो ही स्टार्ट करते हैं, ऑन करते हैं, तो एक प्रोग्राम रन होता है।
वो प्रोग्राम क्या करता है, वो देखता है कि ये जो कंप्यूटर है इसके इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, इसके मेमोरी डिवाइसेस, क्या वो सब काम कर रहे हैं। एक टेस्ट होता है, ठीक है, उस टेस्ट को क्या कहते हैं वो आपके पास दिया गया, उसे हम पोस्ट कहते हैं। इस पोस्ट की फुल फॉर्म आपने पता नहीं है। बहुत बार अक्सर हम सुनते हैं, जो ही हम कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं बेसिक्स में ही हम ये चीज़ पढ़ते हैं, ठीक है। तो फुल फॉर्म इसकी बतानी है। अगर आपने अपना ऑप्शन सेलेक्ट किया है तो मैं आपको बता दूं वो है हमारे पास पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, ठीक है। जो ही पावर ऑन करते हैं आप कंप्यूटर सिस्टम को तो एक प्रोग्राम चलता है, एक सब रूटीन चलती है जो आपको बताता है आपके कंप्यूटर सिस्टम के इनपुट डिवाइसेस, आपके कंप्यूटर सिस्टम के मेमोरी डिवाइसेस, सीपीयू क्या अच्छी तरह से काम कर रहे हैं। अगर नहीं कर रहे हैं तो आपके स्क्रीन पे एक मैसेज आ जाएगी, the memory system is not working, ठीक है, या इन कीबोर्ड इज़ नॉट वर्किंग, कुछ मैसेज आपके स्क्रीन पे आ जाएगी, आपके डिस्प्ले स्क्रीन पे। तो यहाँ पे इन्होंने देखें पावर ऑन सेल्फ टर्मिनल भी यहाँ पे इन्होंने ऑप्शन दिया है। कभी हड़बड़ी में बच्चा क्या करता है, इसको टिक करता है। मैंने देखा बहुत सारे बच्चों ने power on self test, power on self terminal पे क्लिक किया है, ठीक है, लेकिन इसका फुल फॉर्म जो है वो है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। क्या है ये, मैंने आपको बताया, एक प्रोग्राम है जो एग्जीक्यूट होता है और हमें मैसेज देता है कि आपका कंप्यूटर सिस्टम जो है इसके सभी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, इसका मेमोरी डिवाइस वगैरह जो है वो अच्छी तरह से काम कर रहे हैं कि नहीं। जिस बच्चे ने मुझे ये क्वेश्चंस भेजे हैं उसने भी बहुत अच्छा पेपर किया, हालांकि वो कंप्यूटर्स का जो है लेक्चर्स मेरे ही फॉलो करता है। उसने मुझे कहा कि सर मैंने बहुत अच्छा वहाँ पे परफॉर्म किया है और मैंने भी देखा भी उसने जो ऑप्शन सेलेक्ट किए हैं बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ आप मेरे कंप्यूटर के लेक्चर जो है ना बहुत जो है रिलीजियसली देखें, आप उनको अच्छी तरह से देखें ताकि ये चीज़ें आपको क्लियर हो जाए, कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाए, फिर क्वेश्चन किसी भी तरह पूछा जाए। अच्छा, आप देख लीजिए ये क्वेश्चन जो है ये डेटा स्ट्रक्चर्स का है, ये आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन उनको 20 मार्क्स का क्वेश्चन, 20 मार्क्स का सिलेबस है, उनको ये क्वेश्चन पूछा गया है। A dash dash is a sequentially ordered data structure that uses the last in first out. मैंने आपको लीफो पढ़ाया था, last in first out principle for adding and removing items in the kernel. देखिए डेटा स्ट्रक्चर पहले क्या होता है, पहले हम ये देखेंगे डेटा किस लिहाज से सेव किया जाता है, डेटा किस लिहाज से स्टोर किया जाता है कंप्यूटर के द्वारा, उससे हम कहते हैं डेटा स्ट्रक्चर। हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं। एक है हमारे पास क्यू में हम डेटा स्टार स्टोर करते हैं, ठीक है, पहला आइटम आया यहाँ पे, दूसरा आइटम आया यहाँ पे, तीसरा यहाँ पे, चौथा यहाँ पे, फिफ्थ यहाँ पे, इससे हम कहते हैं क्यू, ठीक है, या इसे हम कहते हैं first in first out. First in first out यानी जो पहले आइटम आया पहले उसी को जो है प्रोसेसर मिलेगा, उसके बाद उसका, उसके बाद जो आइटम आया उसके बाद उसको प्रोसेसर मिलेगा, उसे हम कहते हैं फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है। जैसे आप लाइन में लग जाते हैं ना कहीं पे एटीएम के लाइन में, तो पहले जो आया पहले उसको ही जो है एटीएम का की का एक्सेस मिलेगा, उसके बाद दूसरे को मिलेगा, उसके बाद तीसरे को मिलेगा, इसको हम कहते हैं फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। लेकिन आप सोच लीजिए अगर हमारे पास एक मटका होगा इस तरह से, यहाँ पे हम कुछ कॉइन्स डाल देते हैं, ठीक है, इस तरह से कॉइन्स डालते हैं। ये हमारे पास पहली कॉइन है, दूसरी, तीसरी, चौथी। लेकिन अगर यहाँ से बाहर निकालनी होगी ये कॉइन्स तो सबसे पहले किसका नंबर आ जाएगा, फोर्थ का नंबर आ जाएगा, उसके बाद थर्ड का, उसके बाद सेकंड का, उसके बाद फर्स्ट का। तो इससे हम फीफो नहीं कहेंगे क्योंकि यहाँ पे लास्ट जो आया उसको पहले ही एक्सेस मिला, तो इसको इसको हम कहते हैं लीफो, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, LIFO, last in first out. ये भी हमारे पास एक डेटा स्ट्रक्चर है, जैसे लीफो होता है इसका एक स्पेशल नेम है, वो मैं आप, आगे, आगे आपको बताऊंगा। अच्छा, और एक तरीका हमारे पास है, हम जो है, है लिंक लिस्ट में स्टोर रख सकते हैं। लिंक लिस्ट में हमारे पास क्या होता है, इस तरह से होता है हमारे पास लिंक लिस्ट। यहाँ पे होता है हमारे पास डेटा, ठीक है, ये हमारे पास एक में डेटा होता है और साथ साथ एक लिंक होता है दूसरे डेटा आइटम के साथ लिंक करने के लिए, ठीक है, ये लिंक होता है। दूसरा डेटा आइटम है, इसका ये लिंक है और इसमें दूसरे साइड में डेटा है, ठीक है। इसी तरह और एक है, उसमें लिंक है और एक डेटा है, यानी कि एक, ये हमारे पास दो डिवीजन्स में डिवाइड होता है, एक डिवीजन में डेटा होता है, दूसरे डिवीजन में लिंक होता है, इसलिए इसको लिंक लिस्ट कहते हैं। यहाँ पे हर एक डेटा आइटम जो होता है उसके साथ साथ एक लिंक रहता है ताकि दूसरे डेटा के साथ वो कनेक्टेड रहे, ये डेटा कनेक्टेड होता है, इसलिए इसको कहते हैं लिंक लिस्ट। लिंक लिस्ट क्या कहते हैं, लिंक लिस्ट। लेकिन ये जो मैंने आपको बताया इसको कहते हैं सिंगली लिंक लिस्ट। क्या कहते हैं, सिंगली लिंक लिस्ट। याद रखें मैं यहाँ पे आपको डेटा स्ट्रक्चर्स पढ़ा रहा हूँ। डेटा स्ट्रक्चर्स यानी कि डेटा कैसे स्टोर होता है कंप्यूटर्स में, वो मैं आपको बता रहा हूँ, उसी को हम डेटा स्ट्रक्चर्स कहते हैं। पहले मैंने आपको बताया क्या है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, अगर क्यू में डेटा स्टोर रहता है, अगर एक रो में स्टोर रहता है, जैसे हम लाइन में लग जाते हैं। दूसरा मैंने आपको बताया लीफो, जहाँ पे हम जो है डेटा जो स्टोर रहता है वो एक मटके की सूरत में रहता है, जहाँ पे जो लास्ट आइटम आता है वो पहले बाहर निकल जाता है, इसलिए इसको लीफो कहते हैं, लास्ट इन फर्स्ट आउट कहते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारे पास है एक जिसे हम कहते हैं लिंक लिस्ट, जहाँ पे डेटा आइटम के साथ एक लिंक भी सा, साथ रहता है, लेकिन इससे हम कहेंगे सिंगली लिंक लिस्ट, यहाँ पे सिर्फ एक लिंक रहता है, हर एक डेटा आइटम के साथ एक लिंक रहता है। दूसरा रहता है हमारे पास डबली लिंक लिस्ट। देखिए ये मेरे पास डेटा है, ठीक है, एक साइड में एक लिंक है, ठीक है, ये मेरे पास एक लिंक है और ये दूसरे साइड में एक और लिंक है, ये दूसरे साइड में एक और लिंक है। दूसरा डेटा आइटम रहता है, उसमें भी एक लिंक रहता है एक साइड में, दूसरे साइड में दूसरा लिंक रहता है। तो यहाँ पे दो साइड्स में दो लिंक्स रहते हैं, ठीक है, दो साइड्स में दो, दोनों तरफ से लिंक्ड रहता है ये डेटा, इसलिए इसको कहते हैं doubly link linked, doubly linked list, doubly linked list हो गया। Doubly linked list, singly linked list, ये क्लियर हो गया। कभी कभी क्या होता है, जो हमारे पास सिंगली लिंक लिस्ट होता है, डबली लिंक लिस्ट होता है, ये क्या होता है, देखिए ये जो मेरे पास डेटा है, ये है डेटा, ये है लिंक, ठीक है, इसी तरह यहाँ पे डेटा और ये इसके साथ लिंक इस तरह कनेक्टेड रहता है। लेकिन ये जो लास्ट आइटम मेरे पास रहता है ना, यहाँ पे डेटा है यहाँ पे लिंक है, ठीक है। तो ये इसके साथ पहले के साथ कनेक्टेड रहता है, तब ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है सर्कुलरली लिंक्ड लिस्ट। याद रखा, तीनों चीजें आपको समझ आ गई। पहला सिंगली लिंक्ड लिस्ट जिसमें एक लिंक रहता है, डबली लिंक्ड लिस्ट जिसमें दो लिंक्स रहते हैं, सर्कुलर लिंक्ड लिस्ट क्या रहता है, इसमें जो फर्स्ट आइटम है वो कनेक्टेड रहता है लास्ट आइटम के साथ, उससे हम कहते हैं सर्कुलरली लिंक्ड लिस्ट। ये हमारे पास ओवरऑल जो डेटा स्ट्रक्चर्स है जो मैं आपको बता रहा हूँ नटशेल में क्या है डेटा स्ट्रक्चर्स हमारे पास। अच्छा, आप देख लीजिए, ये जो मैंने आपको बताया इस सूरत में जो रहता है फीफ सॉरी लीफो, जो लास्ट में आता है आइटम वो पहले बाहर निकल जाता है। ये भी हमारे पास एक डेटा स्ट्रक्चर है, इससे हम कहते हैं लीफो, या इसका एक स्पेशल नेम है जिसे हम कहते हैं स्टैक। क्या कहते हैं? स्टैक। अगर इस सूरत में रहता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट के सूरत में, उसे हम क्या कहते हैं? क्यू कहते हैं। ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई। अब आप देख लीजिए क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा गया। S dash dash is a sequentially, इस लेक्चर को आप अगर मिस करो करोगे ना तो बहुत नुकसान होगा आपको। प्लीज़ एंड प्लीज़ इस लेक्चर को बहुत फोकस के साथ देखें। A dash dash is a sequentially ordered data structure that uses the last in first out. Last in first out अभी मैं बता रहा था। Principle for adding and removing the items in kernel, चाहे ऐड करना चाहते हैं आइटम इसमें या रिमूव करना चाहते हैं इससे आइटम, तो उसे हम क्या कहते हैं? अभी मैंने बताया लीफो यानी last in first out. Option A is doubly linked list, option B is queue, option C is singly linked list, option D is stack. अभी मैंने समझाया आप लोगों को। आप मुझे अब बता दीजिए जहां पे लास्ट इन फर्स्ट आउट होता है ये आपने पकड़ना है, कीवर्ड पकड़ना है। लास्ट इन फर्स्ट आउट में एडिंग और रिमूविंग होते हैं, उससे हम उस डेटा स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं? क्या हम उससे डबली लिंक्ड लिस्ट कहते हैं? नहीं, हम डबली लिंक्ड लिस्ट नहीं कहते हैं। क्या हम उससे सिंगली लिंक्ड लिस्ट कहते हैं? नहीं, इसमें लिंक्स का जिक्र जिक्र होता है, यहाँ पे लिंक्स का जिक्र नहीं है। क्या हम उसे क्यू कहते हैं? नहीं, क्यू नहीं कहेंगे क्योंकि उसमें फर्स्ट इन लास्ट आउट होता है, तो क्यू भी हमारे पे लास्ट इन फर्स्ट आउट अगर किसी में होता है तो उस डेटा स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं? स्टैक। क्या कहते हैं? डेटा स्ट्रक्चर। मैंने सिर्फ आपको दो मिनट में पढ़ाया, अगर आपको समझ आया हो तो, अगर आपका फोकस पूरा मेरे लेक्चर पे है, वरना अगर आपका दिमाग कहीं और घूम रहा है तो ये आपका नुकसान है, मेरा नुकसान नहीं है। स्टैक, ठीक है, स्टैक है हमारे पास लास्ट इन फर्स्ट आउट। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे जाते हैं। Dash dash enables the exchange of electron electronic messages between two or more people in real time. Real time में अगर इलेक्ट्रॉनिक मैसेजेस जो है एक दूसरे से के दरमियान ट्रांसफ़र हो जाती है, एक दूसरे के दरमियान एक्सचेंज होती है, उससे हम क्या कहते हैं? बड़ा आसान क्वेश्चन है, अगर आपने कंप्यूटर ना भी पढ़ा है तो ये कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है। Option A is Dropbox, option B is email, option C is Google Drive, option D is instant messaging. ठीक है, देखिए ड्रॉप बॉक्स तो नहीं है, ड्रॉप बॉक्स में हम कोई चीज़ सेव रखते हैं फिर उसका लिंक किसी और के पास भेज देते हैं, वो वहाँ से वो डेटा उठा सकता है। ईमेल, ईमेल रियल टाइम हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन मैसेजिंग पर्पज़ के लिए ज़्यादातर इस्तेमाल नहीं होता है। ईमेल खाली डॉक्यूमेंट्स वगैरह के लिए इस्तेमाल होता है या कोई मैसेज वगैरह अगर हमने भेजना है, लेकिन रियल टाइम ये नहीं होता है अक्सर। इसके बाद हमारे पास है गूगल ड्राइव। गूगल ड्राइव में भी हम कोई डेटा स्टोर रखते हैं, उसके बाद हम लिंक शेयर करते हैं, उसके बाद उसका दूसरा इस्तेमाल, दो, दूसरा शख्स उसका इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन real time, this is not real time. Real time में क्या होता है, जैसे आपके मैसेंजर्स होते हैं, जैसे आपका व्हाट्सएप होता है, ठीक है, ये रियल टाइम मैसेजिंग होती है एक दूसरे के साथ। जब रियल टाइम मैसेजिंग होती है उसका दूसरा नाम क्या है, उसका दूसरा नाम है, select the option instant message. Option D is the correct answer. बहुत आसान क्वेश्चन है, पता नहीं खामखा आप कंफ्यूज क्यों हो रहे हैं एग्जाम हॉल में। अच्छा, question number six, dash dash is a software technology that converts image of text in an actual text file. ऐसी टेक्नोलॉजी, सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी जहां पे हमारे पास इमेजेस रहती है, ये इमेज पे जो, सॉरी, ये इमेज पे जो टेक्स्ट, टेक्स्ट लिख-, लिखा होता है इसको हम एक्चुअल टेक्स्ट में कन्वर्ट करते हैं। उसके लिए जो डिवाइस यूज होता है उस डिवाइस को क्या कहते हैं? Option A is quick response reader, option B is optical mark reader, option C is optical character reader, option D is magnetic ink character reader. ठीक है, तो आपने बताना है उस टेक्नोलॉजी को क्या कहते हैं जहां पे हम इमेज को लेते हैं, इमेज पे जो टेक्स्ट होता है उस टेक्स्ट को हम कन्वर्ट करते हैं एक्चुअल टेक्स्ट फाइल में, क्योंकि जो इमेज में टेक्स्ट होता है वो लॉक टेक्स्ट होता है, उसको हम इस्तेम-, उसको हम एडिट वगैरह नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसको अनलॉक करने के लिए हमें एक टेक्स्ट फाइल बनानी पड़ती है, उसके लिए कौन से रीडर की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, अगर आपने ऑप्शन सेलेक्ट किया है तो मैं आपको बताऊं उसके लिए हम क्यू आर कोड रीडर नहीं पढ़ते हैं, क्योंकि क्यू आर कोड मैंने आपको बताया उसमें क्यू आर कोड में हमारे पास ऐसे इमेजेस वगैरह रहते हैं कुछ, ठीक है, उसमें टेक्स्ट नहीं रहता है। ऑप्टिकल मार्क रीडर, क्या उसे हम ओ एम आर कहते हैं? नहीं, ऑप्टिकल मार्क भी नहीं कहते हैं। ऑप्टिकल मार्क रीडर खाली मार्क्स को देखता है, ना कि टेक्स्ट को। मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर नहीं, इसके लिए मैग्नेटिक इंक की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अगर हमारे पास कोई ऐसा डिवाइस है जो इमेज पे टेक्स्ट को ओरिजिनल टेक्स्ट में कन्वर्ट करता है, उससे हम कहते हैं ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर। अगर आपको याद होगा मैंने आपको बताया था इसको कभी-कभी इंटेलिजेंट रीडर भी कहते हैं, इंटेलिजेंट रीडर भी कभी-कभी इसको कहते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाया था, इन, ठीक है, इनपुट आउटपुट डिवाइस मैंने आपको इस, इसका जिक्र किया था। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास, dash dash is a disk drive implementation that integrates the controller on the disk itself. जब मैंने आपको सॉलिड स्टेट ड्राइव पढ़ा था, पढ़ाया था, तब मैंने आप, आपके सामने इस चीज़ का जिक्र किया था। जब डिस्क ड्राइव का इम्प्लीमेंटेशन यानी कि डिस्क ड्राइव का कंट्रोलर जो है वो डिस्क के साथ अटैच ही रहता है, ठीक है, उससे हम क्या कहते हैं? इन अदर वर्ड्स हम ये कह सकते हैं कि जो हमारे पास मेमोरी डिवाइसेस होते हैं कंप्यूटर में, मेमोरी डिवाइस जो होते हैं वो कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड जो रहते हैं, किसके थ्रू कनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको सॉलिड स्टेट ड्राइव में ये पढ़ाया था, अगर आप लोगों को याद हो तो।
Option A is advanced technology attachment, option B is direct memory access, option C is accelerated graphics part, option D is ultra direct memory access. ठीक है, तो वो एक इंटरफेस जो कनेक्ट करता है मेमोरी डिवाइसेस को विद मदरबोर्ड या विद कंप्यूटर, उससे हम क्या कहते हैं उस इंटरफेस को, उससे हम कहते हैं डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। गलत बात, ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस होता है अगर हम सीपीयू को कभी-कभी बाईपास करते हैं मेमोरी एक्सचेंज के लिए। दूसरा रहता है हमारे पास एक्सेलरेटेड ग्राफिक्स पार्ट, गलत। अल्ट्रा डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस ये भी नहीं है। इसका एक्चुअल ऑप्शन जो है, जो मैंने आपको पढ़ाया था, लेकिन मैंने आपको वहाँ पे और एक टर्म बताई थी, advanced technology attachment. Full form बताऊँ ये आपको याद आ जाएगा, A T A, A T A, ठीक है। ए टी ए जो हमारे पास है एडवांस्ड टेक्नोलॉजी अटैचमेंट, ये एक ऐसा इंटरफेस है जो मेमोरी डिवाइसेस को कनेक्ट करता है विद कंप्यूटर। ए टी ए का दूसरा नाम मैंने आपको बताया था I D E, integrated drive electronics, याद है आप लोगों को, इंटीग्रेटेड ड्राइव इलेक्ट्रॉनिक्स। अच्छा, अब आपको मैं बताऊं, मैंने आपको सॉलिड स्टेट ड्राइव में क्या बताया था, मैंने आपको बताया था वहाँ पे साटा और पता नहीं पाटा मैंने आपको बताया था कि नहीं, ठीक है। साटा होता है serial advanced technology attachment, PATA होता है पैरेलल एडवांस्ड टेक्नोलॉजी अटैचमेंट, ठीक है। तो इसी के बारे में यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा गया है कि अगर कोई इंटरफेस कनेक्ट करता है, कंट्रोलर होता है उसमें, वो कनेक्ट करता है किसके साथ, कंप्यूटर के साथ, उससे हम क्या कहते हैं, उससे हम कहते हैं एडवांस्ड टेक्नोलॉजी अटैचमेंट। इसके दो वेरिएंट्स है, एक है साटा, एक है पाटा, ठीक है। Serial advanced technology attachment and parallel advanced technology attachment. दूसरा नाम इसका क्या है, दूसरा नाम इसका है I D E, integrated drive electronics. याद रखें ये चीज़ें, <clears throat> ये मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ाया है, ये मैंने आपको बताया है सॉलिड स्टेट ड्राइव में, अगर आप अपने नोट्स चेक करेंगे एक बार। अच्छा, अब देखिए क्वेश्चन कैसे पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर एट देखिए यहाँ पे, main memory is too small to accommodate all jobs, so jobs so the jobs are kept initially on the disk. हमारे पास कभी मेन मेमोरी इतनी ज़्यादा नहीं होती है कि हम सारे जॉब्स को मेन मेमोरी में लेके आए, इसलिए हम उनको डिस्क पे ही रखते हैं। Dash dash on a disk in the dash dash which consist of the process residing on the disk awaiting allocation of the main memory. तो वहाँ पे वो वेट करते हैं ताकि उनको मेन मेमोरी में एलोकेशन कब मिले, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था, जब मैंने आपको कहा था कि न्यू प्रोसेस जब क्रिएट होती है उसके बाद कहाँ चली जाती है, या आप मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको स्टेट्स बताई थी। देखिए आप क्वेश्चन ऑप्शंस कैसे पूछे गए हैं। एक है option A is CPU, option B is job pool, option C is ALU, option D is FAT, file allocation table. क्या फाइल एलोकेशन टेबल में हमारे पास डेटा स्टोर रहता है? गलत बात, फाइल एलोकेशन टेबल में हमारे पास डेटा स्टोर नहीं रहता है। यहाँ पे खाली खाली फाइल के रिलेटेड डेटा स्टोर रहता है, फाइल के रिलेटेड डेटा स्टोर रहता है, ना कि यहाँ पे डेटा स्टोर रहता है, ना, ना कि यहाँ पे कोई प्रोसेस स्टोर रहता है। अच्छा, एएलयू में रहता है नहीं, वहाँ पे रजिस्टर्स में बहुत कम मेमोरी है, वहाँ पे कैसे स्टोर रहेगा। अच्छा, सीपीयू में रहता है नहीं। अच्छा, मैंने आपको बताया था रेडी क्यू, याद है? अगर याद नहीं है तो याद करें। रेडी क्यू मैंने आपको बताया, उसी को हम जॉब पूल कहते हैं दूसरा नाम। तो जॉब पूल में रहते हैं जब तक ना उनको मेन मेमोरी में एक्सेस मिले, एलोकेशन मिले, क्योंकि सारा जो सारे जो प्रोसेस है उनको एट अ टाइम अकोमोडेट नहीं कर सकता है मेन मेमोरी, इसलिए वो एक क्यू में लग जाते हैं, एक पूल में लग, लग जाते हैं, जिसे हम जॉब पूल कहते हैं या उसे हम रेडी क्यू कहते हैं। मैंने आपको ऑलरेडी बताया था। इस क्वेश्चन, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे ताकि आपको कंफ्यूज किया जाए। आपने पढ़ा भी है, आपने एमसीक्यूज भी ट्राई किए हैं, लेकिन फिर भी आपको कभी कभी कंफ्यूजन हो जाए हो जाता है। Question number nine, dash dash allows us to decide on the order in which the slides will be shown during slide show. Slide show में किस तरह से स्लाइड्स को जो है वो शो होंगे, उसको हाँ, अगर हमने सॉर्ट करना है, उसको हमने अगर जो है ऑर्डर देना है, उसके लिए हमें कौन सी व्यू की ज़रूरत है, कौन से पैन की ज़रूरत है। Option A is notes pane, option B is task pane, option D C is sorry option B is task pane, option C is slide pane, option D is slide sorter pane. अच्छी तरह से मैंने आपको ये बताया था, ये सभी व्यूज़ मैंने आपको अच्छी तरह से समझाए थे, क्या होता है नोट्स में, क्या होता है स्लाइड में, क्या होता है टास्क में, ठीक है। और अगर आपके पास बहुत सारी स्लाइड्स है, इनको अपने ऑर्डर में डालना है, किस ऑर्डर में ये प्ले हो जाएंगे स्लाइड शो में, तो इसके लिए आपके पास एक स्पेशल व्यू होता है, एक स्पेशल पैन होता है, जिससे हम कहते हैं click the option slide sorter pane. पढ़ा है हमने कि नहीं? अगर नहीं पढ़ा है तो बताएं कमेंट सेक्शन में। अच्छा, अब देख लीजिए, मैंने आपको ऊपर डेटा स्ट्रक्चर दो मिनट में पढ़ाया। अगर आपने समझा होगा, अगर आपने समझा होगा, बाकी इसके रिलेटेड सभी क्वेश्चंस आप खुद करेंगे। कहीं पे भी आप डेटा स्ट्रक्चर के रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको आना चाहिए वो। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन अब क्या कहता है, इन ए लिस्ट, एक लिस्ट है हमारे पास, डैश डैश लिस्ट, वो हम देखेंगे कौन सा लिस्ट है। The last element of the list, last element जो है refers to the first element, वो फर्स्ट एलिमेंट को रेफर करता है, उससे हम क्या कहते हैं, रादर देन नल, न कि नल, ठीक है। जैसे हमारे पास कोई डेटा होता है, ठीक है, ये होता है हमारे पास डेटा, ये होता है हमारे पास लिंक, ठीक है, डेटा एंड लिंक, ठीक है। लास्ट में जो होता है हमारे पास रहता है डेटा और नल, क्योंकि लास्ट में लिंक नहीं रहता है, उसमें नल रहता है इसलिए। लेकिन अगर नल की जगह ये पहले आइटम के साथ कनेक्टेड होगा, इसमें पहले आइटम का एड्रेस होगा, तो इससे हम इस लिस्ट को हम क्या कहते हैं, रिमेंबर द नेम, मैंने ऊपर बताया था। क्या उससे हम सिंगली लिंक लिस्ट कहते हैं? नहीं। डबली नहीं कहते हैं। क्यों नहीं कहते हैं? उससे हम कहते हैं select the option circular link list, ऊपर मैंने बताया था ना, ठीक है। चलें क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आते हैं। अच्छा, क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारे पास, statement A, in a symmetric multiprocessing there is no boss worker relationship exist, there is no, हाँ इन्होंने लैंग्वेज में कुछ गड़बड़ किया है, ये उनकी लैंग्वेज में डायरेक्टली लिख रहा हूँ। अच्छा, there is no, there exist, there exist no boss worker relationship between the processors. Processor जो होते हैं उनमें बॉस वर्कर रिलेशनशिप नहीं एग्जिस्ट करती है। ऑप्शन बी क्या कहता है, in an asymmetric multiprocessing, asymmetric multiprocessing में क्या होता है, boss processor controls the system. ये एक्चुअल में मैंने आपको जब बताया था, मैंने आपको बताया था मास्टर स्लेव, अगर आपको याद होगा, मास्टर रहता है एक, बाकी रहते हैं स्लेव्स, ठीक है। तो मास्टर स्लेव रिलेशनशिप जो रहता है वो कहाँ पे रहता है? वो रहता है सिमेट्रिक, सॉरी एसिमेट्रिक में। कहाँ पे रहता है? एसिमेट्रिक में मास्टर स्लेव रिलेशनशिप रहता है, लेकिन यहाँ पे सिमेट्रिक में कोई मास्टर स्लेव रिलेशनशिप नहीं रहती है। तो आपने बताना है कौन से ऑप्शन करेक्ट, कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। Option A is, statement A is true, statement B is false. Option B is statement A is true and statement B is true. Option C is statement A is false but statement B is true. Option D is statement A and statement B are false, दोनों फॉल्स है। तो मैंने आपको अभी बताया था कि ये जो हमारे पास सिमेट्रिक मल्टीप्रोसेसिंग होती है, इसमें हमारे पास मास्टर स्लेव मैंने आपको बताया था, वही उन्होंने लिखा बॉस वर्कर। तो बॉस वर्कर रिलेशनशिप जो रहती है वो एग्जिस्ट करती है सिमेट्रिक में, या यहाँ एसिमेट्रिक में एग्जिस्ट नहीं करते। सिमेट्रिक मतलब आपको सिमिलर, सभी यहाँ पे सिमिलर है, ये आपको कीवर्ड से भी पता चलेगा। सिमेट्रिक यानी कि सभी सिमिलर, यहाँ पे रिलेशनशिप एग्जिस्ट नहीं कर रही है मास्टर स्लेव। मास्टर स्लेव कहाँ पे एग्जिस्ट कर रही है? वो कर रही है एसिमेट्रिक में एग्जिस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे मास्टर स्लेव एग्जिस्ट कर रही है, यहाँ पे मास्टर स्लेव एग्जिस्ट नहीं करे। एसिमेट्रिक मतलब ये सभी एक साइड एक सा नहीं है, ये सभी एक जैसे नहीं है। सिमेट्रिक ये सभी एक जैसे हैं, इसलिए दोनों स्टेटमेंट्स हमारे पास करेक्ट है। Both statement A and statement B are true, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारे पास, ये लैन में क्वेश्चन पूछा गया है। मैंने आपको बताया ये 20 मार्क्स का इनका पेपर था, इसलिए इसमें डीप क्वेश्चन पूछने के ज़्यादा चांसेस थे, लेकिन जिस लेवल का मैंने आपको पढ़ाया आपको बिल्कुल कहीं भी कंफ्यूजन, बिल्कुल कहीं भी टेंशन नहीं लेने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी आपको प्रॉब्लम नहीं आ जाएगी इंशाल्लाह। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारे पास, statement A, LAN is a system consist of physical links. LAN में हमारे पास फिजिकल लिंक्स रहते हैं that ultimately that are ultimately serial lines, जो सीरियल लाइंस रहते हैं। ऑप्शन बी क्या रहता है? The most common type of wired LAN is Ethernet. अगर आपने लैन के बारे में थोड़ा सा भी पढ़ा है तो मैंने आपको बताया था कि लैन जो होता है लोकल एरिया नेटवर्क, ये एक जो हमारे पास टाउन वगैरह रहता है, एक सिटी जो रहता है उसमें कनेक्टिविटी देता है, ठीक है, लोकल एरिया नेटवर्क। तो इसमें हमारे पास फिजिकल लिंक्स एग्जिस्ट करती है। जब फिजिकल लिंक्स एग्जिस्ट करती है तो पहला स्टेटमेंट आपका क्या हो गया? पहला स्टेटमेंट हमारे पास ट्रू हो गया, ठीक है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट इज ट्रू. दूसरा क्या, the most common type of wired LAN is, इसमें मोस्ट कॉमन जो होता है, ठीक है, मोस्ट कॉमन जो इसमें इथरनेट रहता है, सॉरी लैन रहता है, वो इथरनेट ही रहता है। So both option A and option B are true, ठीक है। ये लैन के रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारे पास, in dash dash we see only. देखिए ये जो हमने, मैंने लैन का के रिलेटेड आपको क्वेश्चन यहाँ पे आया है, अभी हमने लैन जो है इंटरनेट वगैरह के रिलेटेड, टेक्नोलॉजी के रिलेटेड अभी एमसीक्यू सेशंस नहीं किए हैं, उसमें अब हम लेवल बढ़ाएंगे ताकि इस तरह के भी क्वेश्चंस हम पूछें आपको, ठीक है। इसलिए जब मैं पहले पढ़ाता था, जब मैंने अच्छी तरह से पहले पहले स्टार्ट किया था पढ़ाना, तो बहुत सारे बच्चों ने कहा था कि सर हमने कंप्यूटर में पीएचडी वगैरह नहीं करनी है। देखिए हम क्वेश्चंस किस तरह से पूछे जाते हैं, ठीक है। इसलिए आपको जब तक कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो तब तक आप नहीं कर सकते आप कंप्यूटर। मैं चाहता हूँ आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे जाएंगे, ये सभी एमसीक्यूज आगे हम ट्राई करेंगे, बहुत अच्छे अच्छे एमसीक्यूज लेके आ जाऊंगा मैं आपके लिए, आपको बिल्कुल ट्रेन करूंगा एकदम, जब आप एग्जाम के लिए जाओगे तब तक पूरी तरह से रेडी हो जाओगे इंशाल्लाह आप। In dash dash we see only text on the slides in the presentation, ऐसा व्यू जहां पे हम खाली टेक्स्ट देखते हैं, ये मैंने आपको पढ़ाया है। जहां पे हम खाली स्लाइड जो हमारे पास रहता है, हमारे पास स्लाइड्स में, स्लाइड व्यू में खाली टेक्स्ट ही रहता है, वहाँ पे कोई इमेज, वहाँ पे कोई और कुछ और नहीं दिखता है, खाली टेक्स्ट दिखता है, उससे हम उस व्यू को हम क्या कहते हैं। Option A is slide show view, option B is normal view, option C is slide sorter view, option D is outline view. ठीक है, तो क्या कहते हैं उस व्यू को जहां पे हमारे पास खाली टेक्स्ट दिखता है? मैंने आपको बताया था, आप अपना ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए। अगर आपने सेलेक्ट नहीं किया तो मैं आपको बता दूं, मैंने आपको कहा था आउटलाइन व्यू में ही हमारे पास टेक्स्ट, स्लाइड शो व्यू यानी कि जो हम स्लाइड प्ले करते हैं फाइनल में उसे हम स्लाइड शो व्यू कहते हैं। नॉर्मल व्यू जो हमारे पास पहले व्यू आता है, एक साइड में पेन आता है जहाँ पे हम जो है स्लाइड्स के साथ कुछ कर सकते हैं, कुछ चेंजेस वगैरह कर सकते हैं। स्लाइड सॉर्टर में जहाँ पे हम सॉर्ट कर सकते हैं व्यूज स्लाइड शो में के लिए रेडी करने के लिए, और आउटलाइन में हमारे पास खाली टेक्स्ट रहता है, खाली टेक्स्ट रहता है, जो स्लाइड्स पे टेक्स्ट रहता है ना वही टेक्स्ट हमें दिखता है आउटलाइन व्यू में। So the correct option is option D, ये आपने ऑलरेडी पढ़ा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आई मैप के रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, अच्छा आई मैप मैंने आपको पढ़ाया था, आई मैप प्रोटोकॉल, आई मैप ये मैंने बताया था, ये एडवांस्ड वर्जन है पॉप का। ठीक है, आई मैप हमारे पास जो है पॉप का एडवांस्ड वर्जन मैंने आपको बताया था, इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। ठीक है, इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल जो हमारे पास है ये एडवांस्ड वर्जन है पॉप का। पॉप मैंने आपको बताया था पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, जो रिट्रीव करता है आप तक, वो जो आपको ईमेल्स पहुंचते हैं वो आप तक पहुंचा देता है पोस्टमैन की तरह, इसलिए उसको पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल कहते हैं। आई मैप उसका एडवांस्ड वर्जन है। मैंने आपको बताया था आई मैप और पॉप में ये फ़र्क है कि पॉप में आपके इनबॉक्स में मैसेज आना आने चाहिए, उसके बाद आप उनको देख सकते हैं, लेकिन आई मैप में आप सर्वर पे ही मैसेज पढ़ सकते हैं और वहाँ पे आप उनको डिलीट कर सकते हैं, उनको एडिट कर सकते हैं, उसे हम कहते हैं इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट आपके पास क्या है आई मैप के related, IMAP server is an internet standard protocol, बिल्कुल, used by email clients to retrieve emails from the mail message mail server. E mail server पे ही मैं उन ईमेल्स को अगर हम पढ़ते हैं तो उसके लिए हमें कौन सा प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है, आई मैप। ठीक है, ये डेफिनेशन ही है आई मैप की। दूसरा क्या है, पोर्ट 143, पोर्ट नंबर्स रहता है हमारे हर एक जो प्रोटोकॉल रहता है उसका एक अपना पोर्ट नंबर रहता है। तो यहाँ पे इसका पोर्ट नंबर क्या है, 143 इसका पोर्ट नंबर है, किसका, आई मैप का, is a non encrypted IMAP protocol. तो मैं आपको बता दूं कि पता नहीं प्रोटोकॉल्स ये क्यों पूछ रहे हैं, लेकिन इनका 20 मार्क्स था इसलिए थोड़ा सा डीप जा रहे हैं।
पोर्ट नंबर्स के बारे में भी हम एक लेक्चर लेके आएंगे जहाँ पे हम आपको सभी पोर्ट नंबर जो इंपॉर्टेंट पोर्ट नंबर्स हैं उनके बारे में बताएंगे। तो इसके जो दोनों स्टेटमेंट्स हैं, पहला स्टेटमेंट आपको पता चला बिल्कुल करेक्ट है, दूसरा स्टेटमेंट इसका बिल्कुल करेक्ट है, 143 ही है इसका पोर्ट नंबर। तो ये थे कुछ एमसीक्यूज जो पूछे गए थे एसएसबी के द्वारा। हालांकि इनकी लेवल ज़्यादा हाई भी नहीं है जितना स्टूडेंट्स कह रहे थे कि बहुत ज़्यादा हाई है, क्योंकि इनका 20 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन पेपर था, तो क्वेश्चन इसमें इस ऐसे ही आने थे, एक्सपेक्टेड था कि ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएं। आपका 10 मार्क्स है, जिस लेवल से हमने पढ़ाया है उसी लेवल से आपको क्वेश्चंस आ जाएंगे। लेकिन फिर भी अब इन क्वेश्चंस को देख के हम आपकी एमसीक्यूज़ की आगे की लेवल बढ़ाएंगे ताकि आप हर तरह से तैयार हो जाएँ। ठीक है, चलिए आज का एमसीक्यू सेशन यहीं पे ख़त्म करते हैं। आज का स्पेशल सेशन था, लेकिन प्लीज़ इसको अच्छी तरह से, अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो दोबारा देखें इसको, इसमें जो चीज़ें हमने डिस्कस की हैं उन चीज़ों को आप जहन में रखें, अपने नोट्स में ऐड करें उन पॉइंट्स को। और हाँ, इसके रिलेटेड हम एक और सेशन लेके आ जाएंगे जिसमें हम दूसरे शिफ्ट में और क्वेश्चन जो आए थे उनको भी डिस्कस करेंगे। चलिए इजाज़त लेते हैं यहाँ से, आप यहाँ पे ही आपसे अपना ख्याल रख लीजिएगा। बाय।